नश्यार दोस्तों, डेट है आज की 3 माई 2019 और स्वागत है आपका एटोयल डिसकेशन में नज़र डाल लेते हैं कौन से आटकल्स आज हम डिसकेश करने जा रहे हैं पहला आटकल यहाँ पे मसूद अजर को अब United Nations Security Council ने Global Terrace Designate कर दिया है इंडिया की यह एक बड़ी diplomatic victory है डिसकेश करेंगे इस आटकल को नीचे का यह आटकल एक दुखत घटना के बारे में है महराश्टर के गढ़ चिरोली डिस्टिक में नक्सलियों के द्वरा एक landmine attack क्या गया जिसमें हमारे 19 security personnel सहीद हो गए डिसकेश करेंगे इस आटकल को भी बीच में यह बड़ा आटकल सिलंका में हुए terrorist attack के बाद वहां की राजनीती से समनित है नहीं important article नहीं discuss करेंगे नीचे का यह आटकल काफी ज़्यादा important है female labor force participation rate के बारे में महिलाओं के education level में improvement हो रहा है लेकिन फिर भी female labor force participation rate क्यों कम हो रहा है क्या reasons है महिलाओं का labor force में participation काफी ज़्यादा कम है डिसकेश करेंगे इस आटकल को डिटेल से और दूसरे पेज़ पे यह आटकल एक interview पर कासित हुआ है climate change से समनित देखो सिधे सिधे points नहीं निकल के आ रही है मतलब चर्चा चल रही है तीन लोगों के बीच में prelim आप ठीक से दे दीजिए और prelim के बाद climate change से जो समनित issue है वो हम डिटेल से डिसकेश करेंगे सभी aspects में फिलाल हम discussion स्टार्ट करते हैं सबसे बहले important article United Nations Security Council के द्वरा मसूद अजर को global terrorist designate करने से समनित है आप GS paper 3 के इस topic से article को relate कर सकते हूँ देखो 1999 में मसूद अजर भारत की एक jail में बन थे लेकिन IC 814 विमान का अपरन कर लिया गया और मसूद अजर को छुडवा लिया गया उसके बाद मसूद अजर और उनकी organization जैसे मुहमद ने इंडिया में बहुत सारे terrorist attacks को अंजाम दिया जैसे 2001 में parliament attack हुआ 2016 में पठान कोट में airbase पे attack हुआ और हाल ही में 14-5 को CRPF के काफिले पर पुलवामा में attack किया गया में 40 से जादा हमारे जबान सहीद हो गए इन सभी attacks की जिम्यदारी ली जैसे मुहमद ने तो इंडिया देखो पिछले काफी सालों से परियास कर रहा था कि United Nations Security Council मसूद अजर को global terrorist designate करे इंडिया ने तीन बार परियास किये 2009 से लेके 2017 के बीच लेकिन चाइना ने हर बार अपनी वीटो का इस्तमाल किया और मसूद अजर को global terrorist designate नहीं होने दिया इवन पुलवामा हमले के बार भी US, UK, France इन देशों के द्वरा जो पर्पोजल रखा गया था मसूद अजर को global terrorist designate करने से समबंदी था चाइना ने उस पर्पोजल को ब्लोक कर दिया तो इंडिया ने उस समय चाइना के साथ टकराने के बज़ाए चाइना के साथ एंगेज करने की रणीती अपनाई उस समय देखो Ministry of External Affairs के दवरा statement दी गए थी कि चाइना के साथ deal करते वक्त हमारी अप्रोच रहेगी patience and persistence की patience का मतलब होता है धेरे और persistence का मतलब होता है त्रिड़ता मतलब आप अपनी opinion पर अडिग हो difficulties के बावजूद और इसी patience और persistence की वज़े से इंडिया चाइना को समझा पाने में काम्याब हो पाया और इस बार चाइना ने अपनी V2 का इस्तमाल नहीं किया यानि मसूद अजर को अब United Nations Security Council के द्वरा Global Terrors डेजिनेट कर दिया गया है लेकिन देखो एक छोटी सी निरासा ये रही जब final listing release की गई Security Council के द्वरा उसमें नाम तो है मसूद अजर का लेकिन ये नहीं मैंसन किया गया है कि मसूद अजर को Global Terrors क्यों डेजिनेट किया जा रहा है वज़य भी मैंसन होती तो ज़्यादा अच्छा रहता अगर ये मैंसन होता कि मसूद अजर का रोल है इंडिया में Attacks को करिया उट करवाने में मसूद अजर का रोल है जमूद का स्मीर में Insurgency को पर्मोट करने में तो ज़्यादा अच्छा रहता नाम तो है Final Listing में मसूद अजर का लेकिन क्यों नाम है वो सब चीजे मैंसन नहीं है इसलिए थोड़ी सी निरासा आप कह सकते हो हाथ लगी इंडिया के लेकिन मसूद अजर को ग्लोबल टेरिस्ट डेजिनेट करवाना ये एक बड़ी एचीवमेंट है वैसे देखो डिप्लोमेसी के जो जानकार है उनका ये मानना है चाइना ने दोनों रेसों को खुश करने की कोशिस की है इंडिया को भी पाकिस्तान को भी कैसे देखो इंडिया तो खुश हो गया क्योंकि मसूद अजर को ग्लोबल टेरिस्ट डेजिनेट कर दिया लेकिन पाकिस्तान भी अपनी विक्टरी क्लेम कर रहा है पाकिस्तान कहता है जीत हमारी हुई है क्योंकि मसूद अजर को global terrorist जो designate किया गया है mention कुछ भी नहीं है कि मसूद अजर ने क्या किया है पुलवामा को कोई mention नहीं है इसलिए पाकिस्तान इसे अपनी जीत बता रहा है लेकिन देखो पाकिस्तान को illusion से बाहर आना चाहिए कि इस चीज में पाकिस्तान गर मैसूस कर रहा है क्या इस चीज में आज के समय में कम से कम 20 आतकवादी ऐसे हैं जिनको United Nations Security Council के दवरा global terrorist designate किया गया है और वो पाकिस्तान की धर्ती पर रह रही है क्या ये गर करने वाली चीज है कताई नहीं अब इंडिया की बात करें तो इंडिया के आगे की रनीती क्या होने चाहिए देखो ये बात सही है मसूद अजर को अब global terrorist designate कर दिया गया है United Nations Security Council के दवरा तो होना तो ये चाहिए कि मसूद अजर की सारे की सारी जो एसेट है पाकिस्तान में वो freeze हो जाए और travel band लग गया है मसूद अजर के ऊपर लेकिन देखो इससे पहले और काफी सारे आंतकवादी जैसे हाफिस सहीद 26-11 हमले का mastermind जकी उलरह्मान लकवी ये आंतकवादी देखो पाकिस्तान में खुले आम घूमते हैं एंजियोज चलाते हैं और एंजियोज की साहिता से चंदा भी इकर्था करते हैं लेकिन पाकिस्तान की सरकार कोई action नहीं लेती और action लिया भी जाता है तो सिरफ और सिरफ दिखाने के लिए लिया जाता है एक NGO बंद होता है तो दूसरा बैंक अकाउंट की साहिता से चंदा लेना जारी रखा जाता है तो कहने का मतलब ये है कि इंडिया को पाकिस्तान पर लगातार पोलिटिकल और फाइनेशल प्रेसर लगाना होगा ताकि मसूद अजर को जो ग्लोबल टेरिस्ट डिक्लेर किया गया है उसके जो परिनाम होंगे उनको पाकिस्तान effectively implement भी करें जैसे देखो एक solution इंडिया के लिए हो सकता है Financial Action Task Force जिसने पाकिस्तान को अभी grey list में रखा हुआ है अगर पाकिस्तान मसूद अजर पर पाबंदिया नहीं लगाता है तो Financial Action Task Force के पास जाकर इंडिया बोल सकता है देखो पाकिस्तान अभी भी आंतकवादियों को सरन दे रहा है तो आप पाकिस्तान को black list में डालिए जून में Financial Action Task Force जो है वो पाकिस्तान के status को review करेगी तो इंडिया अगर pressure लगाएगा लगातार पाकिस्तान पे पाकिस्तान को मजबूर होना होगा मसूद अजर पर पाबंदिया लगाने के लिए ताकि मसूद अजर ना तो funds प्राप्त कर स्केम donation के तोर पे ना ही इंडिया के खिलाफ insurgency को परमोड करने के लिए पाकिस्तान की धर्ती का इस्तमाल कर स्केम तो ये पूरा आर्टकल हमने डिसकस किया मसूद अजर के बारे में चलते हैं आगे नैस्ट आर्टकल गर्चिलोली में हुए नक्सली अटैक के बारे में है आप GS Paper 3 के इस टोपिक से आर्टकल को रिलेट कर सकते हों महराष्टर का गर्चिलोली डिस्टिक लोकेशन आप देख लेजे ये महराष्टर है और यहाँ पर है गर्चिलोली डिस्टिक रैड कोरिडोर में आता है ये डिस्टिक यहाँ पर महराष्टर फाउंडेशन डे के मोके पर नक्सलीयो के द्वरा में लैंड माइन अटैक किया गया जिसमें हमारे 15 स्क्योर्टी परसनेल सहीध हो गए इससे पहले देखो आलमोस्ट एक महिना पहले 36 गड में भी नक्सलीयो के द्वरा अटैक किया गया था जिसमें बीजेपी के एक विधायक और कुछ स्क्योर्टी परसनेल की डेथ हो गई थी वैसे दो देखो पिछले कुछ समय में नक्सल परभावी डिस्टिक्स में कमी आई है लेकिन जिस आसानी के साथ इन लोक्स रवा इलेक्संस में नक्सलीयों ने अटैक किया है ये स्क्योर्टी एजन्सिस के लिए एक चिंता का कारण जरूर होना चाहिए हम बात करें गड़ चिलोली में नक्सलीयों के द्वारा जिस परकार से अटैक को अंजाम दिया गया उन्होंने बेट का इस्तमाल किया बेट मतलब आप समझते हो ना जैसे सेर को पकड़ना हो तो बकरी को आगे कर दिया जाता है बकरी के लालच में सेर आता है और बात में सिकारी सेर को पकड़ लेता है उसी परकार से पहले इस एरिया में नक्सलीयों के द्वारा क्या क्या गया आग जनी की गई बहुत सारे वीकल्स में आग लगा दि गई तो वहाँ पर जो local police station है उन्होंने 15 security personnel को भेजा, वो security personnel local ही थे, standard operating procedures को भी नहीं follow किया गया क्योंकि पहले एक road opening party जाती है, ये ensure करने के लिए कुछ गर्वट नहीं है, road साफ है, लेकिन standard operating procedures को follow नहीं किया गया और 15 security personnel की एक quick response team भेजी गई, लेकिन पहले से नक्सलियों ने landmine बिचा के रखा था और जैसे ही 15 security personnel वहाँ से गुजरी और landmine attack हो गया, आर्टिकल में देखो ये कहा जाता है, वैसे तो गर्चिरोली district, चंदरपूर district, महराश्टर के ये जो जिले हैं वो नक्सल परभावी जिले हैं, और इन जिलों में जो voter turnout हैं, वो 2014 के अपिक्सा कर्थ ज़्यादा रहा, यानि ज़्यादा voters बाहर निकले, vote करने के लिए, इसका मतलब साफ तोर पर ये हैं, voters का विश्वास हैं, देश के लोगतंतर में, और नक्सलियों का साथ देने वाले लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा कम हैं, लेकिन बात ये हैं, कि 30 companies CRPF की वहाँ पर तेनाद थी, 135 personnel की अलग से company थी, 13 companies तेनाद थी, state reserve police force की, और 500 local police के जवान तेनाद थी, गर्ची रोली district के भी, और आसपास के जो चंदरपूर district या फिर दूसरे district हैं, वहाँ से भी police जवानों को बुलाया गया था, तो इतना भारी police बल तेनाथ होने के बावजूद इस परकार का जो अटैक हो जाता है, तो security agencies को सोचना चाहिए, कि planning में आखिरकार कहां कमी रह गई, कि नक्सली इस परकार का बड़ा अटैक अंजाम दे पाए, लास्ट में एक point ये बोला जाता है, देखो 2008 के आसपास, डाक्टर मनमोन सिंग जो हमारे उस समय परधानमंत्री थे, उन्होंने अपनी एक statement में कहा था, नक्सली जम की जो समच्या है, वो सबसे बड़ी समच्या है, लेकिन ये बात सही है, बाब में security agencies ने अच्छा काम किया, और नक्सल पर भावी districts में काफी कमी आई, नक्सली जम की जो read है, वो तोड़के रख दी हमारी security agencies ने, लेकिन अब security agencies को निश्चिन्थ होकर नहीं बैठना चाहिए, कि हाँ, नक्सली जम अब खतम हो चुका है, इस परकार की जो चीज है, वो देखों मूगा दे सकती है, नक्सलीों को फिर से एक जूट होने का, और जो उनका ground base है, उसे expand करने का, इसलिए आउसकता ये है, जहां पे governance नहीं है, जहां पे development नहीं है, सरकार वहां पे governance लेके आए, सरकार वहां पे development लेके आए, ताकि जो लोकल लोग हैं, वो किसी परकार से, नक्सली ideology के तरफ आकरसित ना हो, और दूसरी तरफ, जो हमारी security agencies हैं, उनको भी अपना काम ठीक से करते रहना होगा, यानि उनको नक्सलीों पे pressure maintain रखना होगा, तो यह पूरा article हमने डिसकस किया, महराष्टर के गर्ची रोली में हुए attack के बारे में, चलते हैं आगे, नए स्थार्ट कल, labor force में, महिलाओं के parties patient के बारे में हैं, आप GS paper 1 के, इन topics के साथ article को relate कर सकते हो, देखो अभी फिलाल हमारे देश में, लोक्षबा elections चल रही हैं, और women political parties के दवरा डावा किया जा रहा है, कि हम महिलाओं के लिए, livelihood opportunities उपलब्द करवाएंगे, उन्हें रोजगार देंगे, महिलाओं के employment समंदित issues पर काफी चर्चा हो रही है, और women political parties ने अपने अपने manifesto में इसे जगा भी दी हैं, ये देखो काफी अच्छी बात हैं, क्योंकि इससे पहले, women employment से समंदित issues पर इतना ज़्यादा focus नहीं होता था, इतनी ज़्यादा चर्चा नहीं होती थी, अगर हम आंकडो की बात करें, 2011-12 में, female labor force participation था, कितना 31.2%, 2017-18 में घट के हो गया 23.3%, rural areas में जो decline हुआ है, female labor force participation में, वो देखो और भी ज़्यादा हुआ है, आलमोस्ट 11% का, मतलब 2011-12 से लेके, 2017-18 के बीच, female labor force participation, rural areas में 11% तक घट गया, आपके दिमाग में देखो, एक बात जरूर आई होगी, कि आज कल, ज़्यादा से ज़्यादा महिलाएं, education प्राप्त कर रही है, situation भी पहले से धिरे-धिरे, improve हो रही है, stigma जो attached था पहले, कि हाँ महिलाओं को काम नहीं करना चाहिए, वो stigma भी तूट रहा है, तो आखिरकार ऐसा क्यूं है, मतलब, female labor force participation बढ़ने के वज़ाए, घट क्यूं रहा है, इसका देखो सिधा सिधा reason ये है, कि महिलाओं के education level में improvement, तो आपको अभी भी लगा होगा, कि education level बढ़ने से, तो जो असानी से मिलनी चाहिए न, लेकिन देखो उल्टा है, जब महिलाओं educated नहीं होती, तो वो agriculture sector में काम कर लेती है, या फिर दूसरा कोई manual work, या फिर daily wages वाला काम कर लेती है, लेकिन वो महिलाओं, जिन्होंने शिक्सा प्राप्त की है, वो देखो इस परकार का का काम क्यूं करेंगी, उनको तो उनकी योगिता के हिसाब से जोब मिली चाहिए न, लेकिन हमारी economy में ऐसा नहीं हो रहा है, क्योंकि इस परकार की ज़्यादा jobs generate हो ही नहीं रही है, तो ये देखो एक major reason है, कि महिलाओं की educational level में improvement, जिसकी वज़े से female labor force participation rate जो है, वो बढ़ने के बजाए कम होई है, क्योंकि educated महिलाओं को jobs नहीं मिल पा रही है, यहाँ पे देखो एक आकड़ा भी दिया हुआ है, अगर हम बात करें 25 से 59 years age group की, इस age group में farmers, farm laborers, service workers की जो संख्या है, उसमें 33% महिलाएं हैं, लेकिन बात करें, professionals की, managers की, clerical workers की, इन सभी professions में सिरफ 15% महिलाएं हैं, अब नैश देखो हम बात करें अगर, दूसरे कौन से reasons हैं जिसकी वज़े से female labor force participation rate कम है, सबसे पहला reason, low social acceptability, देखो यह बात सच है, situation improve हुई है, लेकिन आज भी बहुत से जो लोग हैं, वो conservative सोच के हैं, जो महिलाओं को घर से बाहर नहीं भेजना चाते जोब करने के लिए, दूसरा, lack of access to safe and secure workplaces, काफी बार देखो, workplaces पर sexual harassment की जो news आती रहती हैं, यह भी एक reason है, जिसकी वज़े से female labor force participation rate कम है, तीसरा, poor and unequal wages, सेम काम के लिए man को ज़्यादा पैसा दिया जाता है, woman को कम दिया जाता है, discrimination होता है, और चोथा reason, कमी है देखो, suitable और decent jobs की काफी ज़्यादा कमी है, जिसकी वज़े से, even education प्राप्ट करने के बावजूद महिलाओं की जो jobs हैं, और जैसा हमने पहले डिसक्रस किया, education प्राप्ट करने के बावजूद, खेत में काम करना, या फिर दूसरा कोई manual labor करना, ये तो एक परकार से under employment है, अब next, देखो, question ये उड़ता है, कि सरकार को क्या steps लेने चाहिए, female labor force participation rate को increase करने के लिए, सरकार को देखो, काफी steps लेने की आऊ सकता है, सबसे पहले तो, recruitment में जो बेदभाव होता है, महिलाओं के साथ, वो किसी परकार का discrimination ना हो, ये सरकार को ensure करना होगा, दूसरा, workplaces पे महिला, सुरक्षित तरीके से काम कर स्केम, इसके लिए भी, सरकार को 2013 का, workplaces पे sexual harassment को रोकने के लिए, जो act है, उसे effectively implement करना होगा, तीसरा, public services प्रोवाइड करनी होगी, transport sector अच्छा होगा, तो महिलाओं दूर द्रांज के, एरियास में जाके भी, अच्छे से काम कर सकेंगी, इसके लावां, free and accessible public toilets होने चाहिए, महिलाओं के लिए, और household water connections, क्योंकि देखो, एक point वैसे जो बाद में आएगा, अभी आपको बता देता हूँ, महिलाओं देखो, घर का सारा काम करती है, लेकिन देखो, उनके साथ एक अजयाई ये है, कि उनका जो काम है, वो economy में count नहीं होता, GDP में कहीं भी count नहीं होता, ये एक परकार से unpaid work है, ये बहुत ज़्यादा गलत है, महिलाओं का घर का जो काम है, वो भी economy में count होना चाहिए, इसके लावा सरकार को कौन से steps लेने के आव सकता है, जगा जगा CCTV cameras लगाए जाएं, और lightning का पूरा परबंद होना चाहिए, ताकि महिलाओं रात को, शाम को काम करके लोटें, तो कुछ road पर ऐसे sports ना हो, जहां पर बिल्कुल lightning ना हो, अंधेरा हो, तो इस परकार की जगाओं पर violence की संभावना जो है, महिलाओं के against वो ज़्यादा होती है, पुलिस भी अपनी जो पैट्रोलिंग है, वो बढ़ाएं, अगर देखो ये सब चीजे होती है, तो महिलाओं सेफ महिलाओं करेंगी, ज़्यादा महिलाओं घर से बाहर निकलेगी काम करने के लिए, और female labor force participation rate जो है, वो बढ़ेगा, आगे कुछ और points भी है, जैसे fair and decent living wages मिलने चाहिएं महिलाओं को, और social security की काफी सारी schemes हैं, जैसे maternity benefit, sickness benefit, provident fund, pension fund, इनको भी महिलाओं access कर स्केम, इस दिशा में सरकार को काम करना होगा, आगे देखो कुछ अलग तरह के अच्छे points दे जाते हैं, जैसे देखो आपने काफी बार देखा होगा, गाउं से काफी सारे पूरुष जाते हैं सहरों में काम करने के लिए, शुरुवात में देखो काफी दिनों तो काम नहीं मिलता, या फिर ऐसा काम मिलता है जिसमें wages काफी ज़्यादा काम होते हैं, तो वो मैं जिनोंने गाउं से सहरों में माइगरेट किया हैं, उनके पास कोई ठिकाना नहीं हो पाता सहर में, मजबूरी में उनको सड़क के किनारे या फिर जहां जगा मिले वहां पर सोना पड़ता है, लेकिन आप सोच के देखिए, अगर किसी वूमन ने माइगरेट किया है सहर में, तो उसको कितनी प्रोब्लम का सामना करना पड़ेगा, उसका अगर कोई ठिकाना नहीं है, तो होना ये चाहिए, सरकार माइगरेंट वरकर्स के लिए खांस करके महिलाओं के लिए, एक स्पेस उपलब्द करवाए सहरों में, जो वरकर्स जिन्होंने माइगरेट किया है, उनको रात को एक जगह मिले सोने के लिए, और माइगरेंट वरकर्स की हेल्प करने के लिए, जैसे काफी बार देखो, migrant workers के साथ कोई अन्होनी हो जाती है उनको crisis का सामना करना पड़ता है तो उनको help करने के लिए migration, facilitation center और crisis center establish क्या जाए बड़े सहरों में temporary center facility provide की जाए, help line उनको दी जाए, legal aid उनको provide की जाए, medical और counseling facilities provide की जाए, और सरकार social housing spaces भी उपलब्द करवाए women workers के लिए, जैसे hostels, या फिर किरायत के लिए, किरायत देकर कोई दूसरा घर इस परकार की चीज़ें, और सबसे लास्ट में women workers के लिए market में, या फिर vending zone में थोड़ा सा space reserved किया जाए जहाँ पर women toilet हो या फिर दूसरी जो basic facilities होती है, वो हो last में article में ये कहा जाता है सरकार को देखो, और ज़्यादा research की भी आऊ सकता है latest data collect किया जाए कितनी महलाएं paid work कर रही है कितनी महलाएं unpaid work कर रही है और ये जो unpaid work है यानि घर का काम ये तो देखो, distribute होना चाहिए सिरफ महलाओं की जिम्मेदारी नहीं है घर का काम, पुर्षो की भी जिम्मेदारी है घर का जो काम होता है मतलब सारा का सारा जो काम है वो महलाएं ही क्यों करे पुर्षो को भी महलाओं का हाथ बढ़ाना चाहिए इस परकार के काम में दूसरा ये सारे जो steps हमने discuss किये वो भी सरकार को उठाने के आँ सकता है तीसरा महिलाओं को farmers माना जाए जैसे देखो अभी आपने देखा होगा जारतर जो land है वो man के नाम पे होता है woman के नाम पे जो land है वो काफी ज़्यादा कम होता है इवन खेतों में ज़्यादा काम करने के बावजूद भी महिलाओं को farmers नहीं माना जाता है तो जब तक इस परकार के बदलाव नहीं आएंगे female labor force participation rate नहीं बढ़ेगा ये पूरा आर्टिकल हमने discuss किया female labor force participation rate के बारे में ये थी हमारी आज की discussion आज हमने तीन issues पर focus किया सबसे पहले United Nations Security Council के द्वारा अब मसूद अजर को global terrorist designate कर दिया गया है दूसरा आर्टिकल हमने discuss किया महाराश्टर के गर्चुरोली में एक landmine attack हुआ जिसमें हमारे 15 security personnel सहीद हो तीसरा आर्टिकल हमने discuss किया female labor force participation rate के बारे में Thank you, thank you very much for discussion